नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूँ पूनम, स्वागत है मेरे चैनल में। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है और आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक निवेदन है कि आप ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं, अपने शहर का नाम ज़रूर मेंशन करें, जिससे कि मैं आपको थैंक यू बोल सकूं। और आज का बिग थैंक यू जाता है प्रिया गुप्ता जी को नेपाल से, सुनीता जी को गाजियाबाद से, मोहन कर जी को विष्णुपुर गुवाहाटी से, आभा मिश्रा जी को कानपुर से, विनय जी को अजमेर से, शिव कुमार मिश्रा जी को गोंडा उत्तर प्रदेश से, विमला कंचन जी को पिलखुआ यूपी से, प्रमोद कुमार जी को चांदपुर बिजनौर से। आप सबको फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और बिना देर करे हुए आज की ये सुपर सी टिप स्टार्ट करती हूँ। आज का ये अमेजिंग सा वीडियो है आम को लेके। देखिए अभी आम का सीजन चल रहा है और आम इतने सस्ते हो गए हैं कि आजकल तो मीम्स भी बन रही है कि टमाटर से अच्छा आप आम खाइए। तो देखिए जब आप आम ला ही रहे हैं तो कुछ चीज़ों का ध्यान रख लें जिससे कि आप बीमार नहीं पड़ेंगे और आम खाने के बाद कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। आम हम लेके तो आ जाते हैं, लेकिन उसको खाने से पहले हमको तीन चीज़ें ज़रूर कर लेनी चाहिए। अगर आप ये तीन चीज़ें कर लेते हैं ना तो सच में आपको आम कभी भी नुकसान नहीं करेगा, आप कितनी भी मात्रा में आम खा लें। तो चलिए जानते हैं आम की तीन महत्वपूर्ण बातें जो आम लाने के बाद हमको अपने घर में करना ज़रूरी है। तो पहली चीज़ तो ये है, जब हम आम लेके आते हैं ना तो सारे आम एक तरह के नहीं आते। देखिए ये आपको आम बहुत सारे पीले दिख रहे थे, लेकिन उसमें से एक हरा आम निकल गया। आपके साथ भी ऐसा होता होगा, जब आप एक दो किलो चार किलो आम लाते हैं, उसमें से कुछ आम हरे होते हैं। हरे मतलब पूरे कच्चे नहीं, लेकिन अध पके, पूरी तरह से ना पका ना कच्चा। तो आज आपको एक बार छोटी सी टिप बताऊंगी, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो केवल एक दिन के अंदर ये आम पक जाएगा। आपको कुछ नहीं करना है, आपको ये जो थोड़ा सा कच्चा आम है ना, इसको निकालना है और इस तरह से न्यूज़पेपर में लपेट देना है, क्योंकि न्यूज़पेपर की जो इंक होती है वो आम को पकने में मदद करती है। और बस इस तरह से आपको आम लपेट देना है और जिस भी बर्तन में आम रखें ना, उसी के साथ आप इस आम को रख दें। आप देखेंगे कि जब तक ये बाकी के आम ख़त्म होंगे ना, तब तक तो ये वाला भी आम पक जाएगा। और ये आम पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, केवल एक से दो दिन का। तो थी ना एकदम अमेजिंग सी टिप। तो चलिए पहली टिप तो आपने देख ली और आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आई। अब देख लेते हैं आम से जुड़ी हुई एक दूसरी और बहुत ही अमेजिंग टिप। आप इसका ज़रूर इस्तेमाल करें, इससे आप बीमार होने से बच सकते हैं। जब भी आप आम लेके आएँ तो हमेशा एक बड़े बर्तन में पानी ले लें और उसके बाद एक एक करके जितने भी आम आप लेके आए हैं सारे आम इस पानी में डाल। ये है तो एकदम छोटी सी टिप, आम तो आप वैसे भी धो के खाते हैं। अब आप में से बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे या फिर सोच रहे होंगे कि पूनम इसमें क्या नया बता रही है। तो आज आपको बता दूं कि आम कभी भी धो के नहीं, गला के खाना चाहिए। धो के तो सभी लोग खाते हैं, इसीलिए आम खाने से कई तरह की बीमारियां लग जाती हैं।
जब भी आप आम लेके आते हैं ना तो कम से कम एक घंटे के लिए, और अगर आप नॉर्मल ज़्यादा टाइम है ना तो डेढ़ से दो घंटे के लिए आराम से आम को पानी में डाल के छोड़ दें, जिससे क्या होगा, आम के अंदर जो गर्मी होती है वो पूरी निकल जाती है। और फिर आप जब इस आम को खाएँगे तो आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। कई लोग जब आम ज़्यादा खा लेते हैं तो जब बारिश का मौसम आता है तो छोटे-छोटे फोड़े फुंसियाँ उनके शरीर में निकलने लग जाते हैं। कई लोगों के तो नाक से ब्लड तक निकलने लग जाता है। और वो सब इसीलिए होता है कि आम को आप डायरेक्ट लाते हैं और धो के खा लेते हैं। आम की जो गर्मी होती है वो आपका शरीर बर्दाश्त नहीं कर पाता और बारिश के मौसम में वो सारी गर्मी आपकी निकलने लग जाती है। तो आम कभी भी ख़राब नहीं होता, लेकिन अगर आप इसको सही तरीके से खाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और ये तो फलों का राजा है, आप सबको पता है कि कितना टेस्टी होता है। तो ये देखिए, बिल्कुल एकदम छोटी सी टिप थी। होप करती हूँ ये टिप भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगी हो, आपको पसंद आई हो। अब देख लेते हैं तीसरी और बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण टिप। देखिए, जब भी हम आम लाते हैं, आम को इस तरह से वॉश करते हैं और फिर खाने में इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन अगर आपने एक छोटी सी चीज़ का ध्यान रखा तो आपको कभी भी कोई भी बीमारी नहीं होगी आम खाने से। तो आप बोलेंगे कि पूनम ऐसी अब क्या चीज़ बताने वाली है, तो चलिए बहुत सिंपल सी टिप है और इसका आप हमेशा इस्तेमाल किया करिए। कई लोग जब आम खाते हैं तो डायरेक्ट मुंह से जैसे चूसते हैं ना, तो उनके आपने देखा होगा ओंठों के साइड साइड से छोटी छोटी फुंसियाँ जैसी निकल जाती हैं या फिर कट जाता है। वो क्यों ऐसा होता है? वो इसलिए होता है कि जब आप आम लाते हैं ना तो डायरेक्ट यहाँ से कट करेंगे और मुंह से ही हम लोग कई बार कट कर लेते हैं और चूसने लग जाते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। जब आप आम लाते हैं तो अगर छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आम बहुत हेल्दी होता है, बहुत टेस्टी होता है।
चलिए
देख लेते हैं कि आम को हम कैसे खाएं जिससे कि आम हमको नुकसान ना करे। तो आम को आप पहले अच्छे से धो लें। अगर आप चूसने वाला आम ले रहे हैं तो इस तरह थोड़ा सा पहले उसको अच्छे से मसल लें, जिससे वो अंदर से सॉफ्ट हो जाएगा। बस इस तरह से। अब आपको चाकू या फिर हाथ से ही इस तरह इसकी ऊपर की ये जो छोटी सी डंडी होती है ना, जहाँ से इसका मुंह होता है, ऊपर से कट कर लें। इस तरह थोड़ा सा छेद बना लें और बस अब आपको चार से पाँच ड्रॉप आम को इस तरह से निचोड़ देना है। जैसे ही आप आम को दबाएंगे तो ये आम का ये ऊपर का थोड़ा सा जूस निकल जाएगा। अब ये जो जूस है ना, यही हमारे पूरे शरीर में गर्मी फैलाता है। तो अगर आपने थोड़ा सा निकाल दिया और अब आप इस आम को खाएंगे तो आप कभी भी बीमार नहीं होंगे और ना ही इसके खाने से आपके होंठों के आसपास कोई फुंसियाँ होंगी। तो थी ना ये आम से जुड़ी हुई एकदम अमेजिंग और कमाल की टिप। तो अगर आप इन तीन चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आम खाने से आपको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। होप करती हूँ वीडियो बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगा हो। आज के बाद आप भी आम को इसी तरह एंजॉय करेंगे। कैसी लगी ये टिप मुझे ज़रूर बताएं। टेक।